Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही common problem traumatic ear perforations, चोट के कारण कान के पर्दे में छेद। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको समय समय पे मिलती रहे। दोस्तों, जो ट्रोमेटिक ईयर परफोरेशन है, सबसे पहले हम जानेंगे क्या होता है ट्रोमेटिक ईयर परफोरेशन। दोस्तों, भगवान ने हमारे जो ईयर है, जो हमारा अंदर का ईयर है, उसको प्रोटेक्शन करने के लिए एक पतली सी लेयर होती है जिसको हम टिम्पेनिक मेम्ब्रेन और लोकल लैंग्वेज में कान का पर्दा बोलते हैं। ये जो कान का पर्दा है, ये रेस्ट ऑफ जो हमारा ईयर है उसको प्रोटेक्ट करके रखता है और जब हम बोलते हैं वो सारी आवाज़ उससे टकराती है, उसके वाइब्रेशन हमारे को कान की हड्डी और नस के थ्रू दिमाग को सुनते हैं और समझते हैं। बहुत बार क्या होता है कि सडन ट्रॉमा, चोट के कारण ये जो कान की जो झिल्ली है, जो पर्दा है, इसमें परफोरेशन हो जाता है, छेद हो जाता है। अमूमन ये कब होता है, जैसे कई बार क्या है कि गलती से कान पे थप्पड़ लग जाती है, स्लैपिंग लग जाती है, बहुत सडन जो है लाउड साउंड होती है, जैसे आपके कान के पास बहुत तेज़ आवाज़ में बिना बताए पटाखा आपका चल गया या डीजे की साउंड है, या बहुत बार क्या है कि जो आपका ईयरबड से भी एक्सीडेंटली अंदर तक चला गया, उसके कारण कान के पर्दे में छेद हो जाता है। दोस्तों, ट्रोमेटिक जब ईयर परफोरेशन होता है तो उसके कुछ लक्षण हैं। एक तो सडन आपका कान जो है वो सुन्न हो जाएगा, ईयर में बहुत बार ब्लीडिंग भी होती है और जब आप नोज ब्लो करते हो तो ईयर में एयर लीक करती है और आपको जो है वो साई साई की आवाज़ भी ईयर में आने लगती है। ये आपका चोट के कारण ट्रोमेटिक परफोरेशन की लक्षण होते हैं। दोस्तों, अगर ऐसा कोई भी लक्षण अगर किसी पेशेंट्स को है या आपके किसी नोन को है तो तुरंत क्या है आपको जो है डॉक्टर को दिखाना चाहिए। डॉक्टर को दिखाने के बाद दोस्तों उसमें जो एंडोस्कोपी है, एंडोस्कोपी से हमें ये पता लग जाता है कि कान के पर्दे के अंदर जो आपका जो छेद है, जो होल है, वो कितना बड़ा है। अमूमन अगर ये स्मॉल परफोरेशन है, छोटा छेद है, मतलब जो कान का अपना टोटल पर्दे का अगर ऑलमोस्ट वन फोर्थ हिस्से का परफोरेशन है, तो दोस्तों ये है जो है 95% केसेज में घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप ठीक हो जाता है। बट उसको जो है वो ठीक होने को प्रमोट करने के लिए उसमें जो है वो एक तुरंत एक पेपर पैचिंग किया जाता है, मतलब उसमें एक जेल या एक पेपर होता है जो उसके ऊपर लगा दिया जाता है, जिससे उसके अंदर जो है वो फटाफट उसको जो है ग्रो करके वो हील अप हो जाता है। दूसरा, कुछ एंटीबायोटिक और मेडिसिन दी जाती हैं और ईयर को पानी नहीं जाने देना होता है, कीप ईयर ड्राई। जब भी आप नहाओ तो कॉटन को नारियल या सरसों के तेल में डबो के निचो के और कान में डांट लगाना है और आपको ज़ुकाम नहीं होना चाहिए और आपको ऐसे नोज़ ब्लोविंग नहीं करना चाहिए, जिससे जो कान का जो ट्रॉमा के कारण जो होल है वो फटाफट हील अप हो जाए और यूजुअली वो दो से तीन महीने में, डेढ़ दो, दो महीने में हील अप हो जाता है। दोस्तों, बहुत बार अगर जो है कान में जो परफोरेशन होता है उसकी साइज़ बहुत बड़ी है, यानी ऑलमोस्ट टोटल परफोरेशन है, तो दोस्तों उसको जो है वो टिम्पेनोप्लास्टी यानी सर्जरी से, टिम्पेनोप्लास्टी से ही उसको ठीक किया जाता है। उसमें पेपर पैचिंग का रोल नहीं होता, लेकिन वो भी एंडोस्कोपिक टेक्निक से ठीक हो जाता है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि कान के पीछे जो है चीरा लगे, आजकल जो है दूरबीन से अंदर के अंदर भी उसमें पर्दा लगा दिया जाता है और जैसा आपका पहले कान का पर्दा था दोस्तों वैसा ठीक हो जाता है। सो दोस्तों, अगर किसी को इस टाइप की कोई प्रॉब्लम है तो तुरंत आप अपने डॉक्टर से सलाह लेके जो भी उसका बेस्ट जो है वो ट्रीटमेंट कराना चाहिए। सो, दोस्तों, I hope this information regarding the traumatic perforation is useful for you. You can share this information to your friends, family and colleagues just to create awareness about the ear. And जाते जाते बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक आने वाले वीडियोस की उपयोगी जानकारी आपको मिलती रहे। Thank you.